Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे Hyundai के आईपीओ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ा सा यहाँ पे इनका आईपीओ देखे हुए तो ठंडा पड़ा हुआ है। अब इसके देखो दो रीज़न हो सकते हैं। पहला तो ये है कि अभी auto industry motors even though यहाँ पे भी फेस्टिव सीजन चल रहा है, लेकिन क्योंकि ओवरऑल पूरा साल भर देखोगे, क्वार्टर भर देखोगे तो यहाँ पे कंज्यूमर डिमांड कम रही है। और अगर यहाँ पे इन्वेंट्रीज देखोगे ऑटो मेकर्स के, तो स्पेशली फोर व्हीलर्स के अंदर देखोगे तो इनकी इन्वेंट्री बढ़ती जा रही है। मतलब जितना एक्सपेक्ट किया गया था उससे कम यहाँ पे गाड़ी खरीदी गई है, मतलब ग्रोथ कंपैरेटिवली कम आई है यहाँ पे। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पे अगर आप लोग हमसे पूछोगे तो हमें लगता है कि लॉन्ग टर्म के लिए और मीडियम टर्म के लिए भी अगर देखा जाए तो हम लोग को यहाँ पे एक अच्छी ग्रोथ यहाँ पे कंपनी प्रोवाइड कर सकती है। बस एक प्रॉब्लम है कि इनके कॉम्पिटिटर्स आज के ज़माने में कई सारे हैं यहाँ पे। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो अब यहाँ पे टाटा महिंद्रा भी काफ़ी अच्छा कंपटीशन दे रहे हैं। अब यहाँ पे पिछले कुछ समय में देखोगे तो यहाँ पे ग्रोथ काफ़ी अच्छी आपको देखने के लिए मिलेगी। रेवेन्यू वाइज अगर देखा जाए तो कंपनी यहाँ पे डबल डिजिट्स ग्रोथ भी यहाँ पे दे रही है। इनफैक्ट यहाँ पे अगर मार्च 2022 और मार्च 2023 का रिजल्ट अगर कंपेयर करोगे टॉप लाइन पे सिर्फ अगर देखा जाए तो हम लोग को यहाँ पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने के लिए यहाँ पे मिली है। इसके साथ साथ यहाँ पे अगर देखा जाए तो करंट क्वार्टर में भी यहाँ पे थर्टी जून 2024 का रिजल्ट देखेंगे तो वहाँ पे भी हम लोग को एक अच्छी ग्रोथ देखने के लिए यहाँ पे मिल रही है। तो कहीं ना कहीं ग्रोथ कंपनी के अंदर अच्छी है। बट एक चीज़ है यहाँ पे, और इसके साथ साथ ये चीज़ देखना होगा कि कंपनी के जो मतलब हाई सेलिंग कार्स जो हैं स्पेशली क्रेटा वगैरह देखोगे तो उसके अंदर कंपटीशन बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते हम लोग को नज़र आ रहा है। और शायद यहाँ पे इंडिया में ऐसी चॉइस भी बनती जा रही है कि थोड़ी सी छोटी वाली जो एसयूवी आती है वो ज़्यादा खरीद रहे हैं और ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं यहाँ पे लोग। दूसरा कारण यहाँ पे देखोगे तो डिमांड थोड़ा सा कम होने का ये है कि सत्ताईस हज़ार करोड़ का यहाँ पे इनका आईपीओ, तो टोटल साइज़ यहाँ पे आईपीओ का काफ़ी बड़ा है, तो इसलिए भी बहुत ज़्यादा गुना बार सब्सक्राइब नहीं हुआ है यहाँ पे। ओवरऑल सब्सक्रिप्शन का डेटा देखोगे तो अभी तक यहाँ पे सबसे ज़्यादा हमें लगता है कि रिटेलर्स ने ही सब्सक्राइब किया यहाँ पे 0.36%। और इसके बाद अगर देखा जाए तो एम्प्लॉयज़, हालांकि एम्प्लॉयज़ की अगर देखी जाए तो शेयर काफ़ी कम ऑफर किया गया है, लेकिन उसके बावजूद अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो यहाँ पे सब्सक्राइब किया वो अभी यहाँ पे रिटेलर्स ही हैं। और इसके बाद अगर देखा जाए तो फिर यहाँ पे N I Is, non institutional buyers भी हैं, लेकिन ओवरऑल अगर एक चीज़ देखोगे तो इंस्टीट्यूशनल बायर अभी तक उतना ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं किए हैं। अब ये देखना होगा कि सब्सक्रिप्शन कल तक कितना बढ़ पाता है। यहाँ पे हमें मुश्किल ही लग रहा है कि यहाँ पे एक दो गुना से ज़्यादा ऊपर जा पाएगा, तो इसके चलते हम लोग को ग्रे मार्केट प्रीमियम तो देखो बहुत ज़्यादा नहीं मिल पाएगी, क्योंकि डिमांड जब तक नहीं बढ़ती है बहुत, जब तक यहाँ पे सब्सक्रिप्शन बहुत ज़्यादा नहीं होता तब तक यहाँ पे बहुत ज़्यादा आप लोग को ग्रे मार्केट प्रीमियम भी नहीं मिलता। तो अभी का ग्रे मार्केट प्रीमियम यहाँ पे सिर्फ एक से डेढ़ परसेंट के बीच में ही यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। अब खुलते खुलते ये नंबर किधर तक चला जाता है ये बताना मुश्किल होता है। अगर मार्केट अच्छा परफॉर्म करती है उधर बीच तो हो सकता है कि ये बढ़ के यहाँ पे दस पंद्रह परसेंट चला जाए, बट उसके ऊपर जाना लिस्टिंग गेन के अंदर तो मुश्किल है। तो हमें लगता है मेजरली कि अभी यहाँ पे अगर आपको लिस्टिंग गेन वगैरह के लिए कंपनी के ऊपर अप्लाई करना है आईपीओ तो वो आप लोग कर सकते हो। इसके अलावा अदरवाइज यहाँ पे अगर आप लोग सॉरी लिस्टिंग गेन के लिए अगर अप्लाई करना है तो हमें लगता है कि अभी रुकना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे लिस्टिंग गेन तो बहुत ही मुश्किल लग रहा है। बट अगर लॉन्ग टर्म के लिए या मीडियम टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप लोग आईपीओ को और ज़्यादा मतलब डीपली पढ़ सकते हो। लेकिन मेजरली ये है ना कि ऐसी कंपनीज को यहाँ पे ओपन मार्केट से भी खरीदा जा सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लिस्टिंग गेन नहीं है। तो हमें लगता है कि थोड़ा सा अभी ये जो ग्रे मार्केट प्रीमियम कम चल रहा है उसके अंदर रिस्क ना लेके हम लोग मार्केट से डायरेक्ट खरीदें तो वो ज़्यादा बेटर डील हम लोग को दे पाएगा। तो अभी फ़िलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबाना। Okay bye.